हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम आपके साथ आधा कप gehun ke aate से बने बहुत ही आसान से healthy नाश्ते की रेसिपी शेयर करेंगे, जिसे आप ब्रेकफास्ट में बच्चों को लंच बॉक्स में या फिर सफ़र में भी ले जा सकते हैं। सिर्फ पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाता है और बनाना भी इसको बहुत ही ज़्यादा आसान है। चलिए तो फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने एक kheera लिया है, तो आज हम खीरे से ही nashta बनाएंगे। अगर आप भी गर्मियों में सूजी, बेसन, मैदा, चावल के नाश्ते कर कर के बोर हो गए हो ना, तो एक बार इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। तो सबसे पहले इसको हम घिस लेते हैं, जिससे अगर ये kheera कड़वा होगा ना तो इसकी कड़वाहट निकल जाएगी। तो फ्रेंड्स, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कौन-कौन kheera घिस कर काटते हैं और कौन-कौन मानते हैं कि kheera घिसने से कड़वाहट निकल जाती है। और अगर आप kheera ना घिसें ना तो चक्कर ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि कोई-कोई kheera जो होता है ना वो कड़वा निकल जाता है। तो ये देखिए खीरे को हमने घिस लिया है और अब इसको हम छील लेते हैं। तो kheera जो भी आप लीजिएगा ना थोड़ा सा पतला लीजिएगा, पतले खीरे में बीज कम होता है। तो ये देखिए खीरे को हमने घिस लिया है और अब इसे हम ग्रेटर से ग्रेट कर लेते हैं। तो मीडियम वाले छेदों की तरफ से ही इसे हम ग्रेट करेंगे। तो फ्रेंड्स, आपने खीरे का सैलेड, खीरे का रायता तो बहुत बार खाया होगा, एक बार आप खीरे से बने इस नाश्ते को भी ट्राई करिएगा, आपके घर में सभी को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो ये देखिए इसी तरह से पूरे खीरे को हम पहले ग्रेट कर लेते हैं। तो ये देखिए खीरे को ग्रेट कर लिया है और खीरे में ये देखिए कितना सारा पानी होता है। तो गर्मियों में kheera हमको ज़रूर खाना चाहिए। बच्चे तो kheera खाना पसंद नहीं करते, पर आप इस तरह से उन्हें kheera खिला सकते हैं। तो एक बाउल में इसे हम पलट लेते हैं और इसे healthy बनाने के लिए कुछ और भी सब्जियां डालेंगे। तो यहाँ पर दो चम्मच टमाटर जिसके बीज हमने निकाल लिए हैं, दो ही चम्मच बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, एक छोटी गाजर ग्रेट करके डाल देते हैं, दो कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और इसमें नमक डाल देते हैं और सभी सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। नमक डालने से ना सब्जियां अपना पानी छोड़ देंगी, तो नाश्ते में हमें अलग से पानी नहीं डालना पड़ेगा। तो ये देखिए अच्छे से सब्जियों को मिक्स करके दो मिनट के लिए हमने छोड़ दिया है। तो ये देखिए सब्जियों ने बहुत सारा पानी छोड़ दिया है। तो चलिए अब nashta बनाते हैं। तो एक चम्मच इसमें हम बेसन डालेंगे। बेसन से nashta बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। और दो चम्मच इसमें चावल का आटा डालते हैं। आटा डालने से nashta बहुत क्रिस्पी बनेगा। और खटास के लिए एक चम्मच इसमें नींबू का रस डालेंगे। आप इसकी जगह दही भी डाल सकते हैं। आप कुछ मसाले डालेंगे तो आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी ही चम्मच धनिया पाउडर, चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक छोटी चम्मच अजवाइन हाथों से मसलते हुए डाल देते हैं। ये डाइजेशन का भी काम करता है और नाश्ते का टेस्ट भी इससे बहुत बढ़ जाएगा। और कटा हुआ हरा धनिया डाल देते हैं। आधा इंच अदरक का टुकड़ा है जिसे हमने ग्रेट कर लिया है। तो सभी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। नमक हमने पहले ही इसमें डाल दिया था और अगर आपको नमक कम लग रहा हो तो थोड़ा सा नमक आप इसमें और डाल लीजिएगा। तो ये देखिए, सभी को अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है और अब इसमें हम गेहूँ का आटा डालेंगे। तो आधा कप यहाँ पर हमने गेहूँ का आटा लिया है, पर एक साथ सारा आटा नहीं डालेंगे, पहले आधा आटा डालते हैं और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये चम्मच से अच्छे से मिक्स नहीं होगा, तो इसे हाथों से ही अच्छे से हम मिक्स करते हैं। शुरू में आपको थोड़ा सा ये ड्राई लगेगा, लेकिन जैसे जैसे आप मैश करेंगे ना, ये आसानी से मिक्स हो जाएगा, क्योंकि सब्जियों में बहुत सारा मॉइस्चर है और इन्होंने अपना जूस भी छोड़ा था। तो बाकी का बचा हुआ आटा भी इसमें हम डाल देते हैं और एक बार वापस से इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक गाढ़ा घोल तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने सात से आठ चम्मच पानी डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा सा पानी यहाँ पर हम और डाल देते हैं। तो टोटल हमने एक तिहाई कप इसमें पानी डाल दिया है। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये नाश्ते का बैटर बनकर तैयार हो गया और इसे हमने गाढ़ा ही रखा है। ये देखिए, तो हम एक बार आपको चम्मच से दिखाते हैं। ये देखिए, तो बैटर जो है ना, चम्मच से रुक रुक के गिर रहा है। तो ऐसा ही गाढ़ा बैटर हमें नाश्ते के लिए चाहिए। तो आज इस नाश्ते को बिना सोडा, बिना दही और बिना इनो के बनाएँगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो पैन को थोड़े से तेल से हम ग्रीस कर लेते हैं। आप इस नाश्ते को तवे पर भी बना सकते हैं। तो चलिए इसे हमने ग्रीस कर लिया है। अब चम्मच भरकर बैटर पैन के बीचों बीच डालेंगे और इसे फैला देंगे, पर ज़्यादा पतला नहीं फैलाएँगे, थोड़ा सा इसे मोटा ही रखेंगे। तो डेढ़ चम्मच बैटर हमने पैन में डाल दिया है और इसे ये देखिए थोड़ा सा मोटा मोटा फैला दिया है। अब गैस की फ्लेम लो से मीडियम रखेंगे और इसे दो मिनट के लिए सिकने देंगे। तो दो मिनट हो गए और ये देखिए नाश्ता ऊपर से पूरी तरह से ड्राई हो चुका है। तो अब थोड़ा सा तेल लगा देते हैं और इसे धीरे से पलट देंगे। तो ये नाश्ता पैन में बिल्कुल भी चिपकता नहीं है। तो चलिए इसे पलट देते हैं। तो ये देखिए कितना बढ़िया नाश्ते पे कलर आया है और इसे हमने लो फ्लेम पे सेका है, तो ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी भी है। दूसरी साइड से इसे ढकना नहीं है, बस आधे मिनट के लिए इसे दबाते हुए सेंक लेंगे। तो ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बना है।
ये देखिए, सुनिए आपने आवाज़। तो चलिए अब इसको धीरे से हम पलट लेते हैं। तो ये देखिए, दूसरी साइड से भी कितना बढ़िया नाश्ते पे कलर आया है। तो ये नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। चलिए तो इसे निकाल लेते हैं और सारा नाश्ता बिल्कुल इसी तरह से बनाकर हम तैयार कर लेंगे। तो लीजिए, नाश्ता बनकर हमारा तैयार है और इसे आज हमने बूंदी के रायते के साथ सर्व किया है। अगर आपके बच्चे भी सब्जी खाना पसंद नहीं करते तो आप उन्हें इस तरह से सब्जियां खिला सकते हैं। आप इसे ब्रेकफास्ट में शाम की चाय के साथ या बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। और ये देखिए कितने ज़्यादा ये सॉफ्ट बने हैं और सिर्फ एक चम्मच तेल में बनकर ये तैयार हो गए। तो कैसी लगी आपको आज की हमारी ये healthy नाश्ते की रेसिपी, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। और यदि रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ प्लीज़ उसे लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसी ही नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.